अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome to the new vlog. तो आज हम लोग जा रहे हैं रमज़ान और ईद की दोनों की shopping करने के लिए अहमदाबाद। तो मैंने सोचा कि आज तो vlog बनता ही है, तो जितना हो सकेगा मैं आपसे शेयर करूंगी कि हमने क्या क्या अहमदाबाद से shopping की। वैसे तो मेरे चैनल पे अहमदाबाद के काफ़ी सारे vlog हैं, फिर भी आज मैं थोड़ी प्रॉपर तरीके से आपको बताऊंगी कि हम क्या लेते हैं क्या नहीं। और यहाँ पर हम सब रेडी हो चुके हैं, तो मैं अभी आ गई हूँ अम्मी के घर पे। और आज तो बहुत दिन बाद मैं आपको फ़ारूक से भी मिलाऊंगी, तो चलिए हम चलते हैं डायरेक्ट फ़ारूक के पास। सो हेलो फ़ारूक, कैसे हो?
अल्लाह का करम है।
तो देखिए फ़ारूक ने माशाल्लाह से बहुत अच्छा सा कुर्ता पैजामा पहना हुआ है और यहाँ पर मेरी बेटी इकरा भी रेडी है। देखिए अभी हमारे अली अलान और मेरी अपिया नहीं आई है। तो यहाँ पर देखिए मैंने भी अबाया वेयर किया है और ये थोड़ा गंदा हो गया है मिरर, तो उसको मैं क्लीन करके आपको बताती हूँ। और यहाँ पर देखिए मैंने अभी न्यू ये नोज़ पीस ली है, न्यू निकाब लिया है मैंने ऑनलाइन, तो ये बहुत मुझे अच्छा लगा। ये हुक वाला है, बहुत अच्छा है इसका। और बस मैंने ये वाला अबाया वेयर किया है और ये वाली वॉच वेयर की है। और बस ये है मेरा आज का आउटफिट। और हम चलेंगे अभी बैठेंगे, उसके बाद आपको पूरा प्रॉपर दिखाएंगे। तो vlog अच्छा लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर वीडियो को लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिएगा। चल करते हैं स्टार्ट। सो गाइस finally हम होटल पे आ चुके हैं। अली अलान ए हाय बोलो। सो गाइस हम आ गए हैं निसाद होटल पे खाने के लिए। तो जस्ट हम अभी ही आए हैं, हमने खाना वगैरह ऑर्डर नहीं किया है। सो गाइस ये वाला vlog है ना रमज़ान के पहले का है, तो आप लोग ये मत सोचिएगा कि हम लोग रमज़ान के महीने में होटल में खाने बैठे हैं। रमज़ान की चांद रात के एक दिन पहले का ही ये vlog है, तो फिर मैंने सोचा अभी अपलोड करूँ। तो finally यहाँ पर हमारा ना देखिए ऑर्डर आ चुका था। तो ये है मसाला वाला पापड़, ये बहुत ही टेस्टी लगता है। तो जब भी खाना ऑर्डर करते हैं तो ये वाला तो ज़रूर ही ऑर्डर करते हैं। कौन कौन ये खाता है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और यहाँ पर देखिए अली कितनी भुक्कड़ की तरह खा रहा है। और हमने मंगा लिया था, हमने तंदूरी नहीं मंगाई थी क्योंकि तंदूरी यहाँ की ना बहुत ज़्यादा स्पाइसी होती है, तो हम ना टिक्का मंगा लेते हैं। टिक्का बहुत अच्छा रहता है, बच्चे लोग भी इजीली खा लेते हैं। और यहाँ पर इकरा तो सिर्फ मसाला पापड़ पे ही मंडी हुई थी, क्योंकि ना ये जो दिख जाती है तो उसको छोड़ती ही नहीं। सो, हमने खाना वगैरह खा लिया था। उसके बाद हम लोग आ गए थे मार्केट में, क्योंकि ऑब्वियसली हमको ना shopping ही करनी थी। तो यहाँ पर देखिए हम लोग आ गए थे अलहान और अली के लिए शूज़ लेने के लिए। तो यहाँ पर ना बहुत अच्छे अच्छे शूज़ मिल जाएंगे आपको। शूज़ की प्राइस तो आपकी रहेगी टू फिफ्टी, वन फिफ्टी, बस यही रेंज रहती है। आप चाहो तो बार्गेनिंग भी कर सकते हो, बार्गेनिंग बहुत अच्छी हो जाती है। बस बार्गेनिंग करने वाला आपके साथ होना चाहिए तो आपको बहुत फ़ायदा होगा। और फिर हम आ गए थे तीन दरवाज़ा, यानी कि मेन अहमदाबाद का तीन दरवाज़ा, जिसको नहीं पता वो जान ले। तीन दरवाज़ा अहमदाबाद के तीन दरवाज़े पे बहुत अच्छी चीज़ें मिल जाती है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कितने अच्छे अच्छे ज्वेलरी सेट है। तो यहाँ पर प्राइस तो 500, साढ़े पाँच सौ बोल रहे थे, फिर भी बार्गेनिंग करने में वो 300 तक तो आ गए थे। और इससे भी ज़्यादा बार्गेनिंग कर देते अगर हम करने बैठते तो 250 तक भी दे देते, क्योंकि होता यही है ये लोग ना बहुत ही सस्ती रेंज में दे देते हैं। सिर्फ आपको थोड़ा दिल मारना पड़ेगा और बार्गेनिंग करनी होगी, नहीं करते तो आप उसको ना छोड़ के थोड़ा आगे चले जाइए, तो ये ज़रूर ही आपको आवाज़ दे के बुलाएंगे और आपको जो प्राइस में आप लोगे ना उस प्राइस में आपको दे देंगे। तो जो बार्गेनिंग होती है ना वो कम से कम प्राइस में करे ज़रूर। उसके बाद यहाँ पर हमको टिक्का सेट वगैरह लेने थे और ये सारी shopping हमने क्यों की वो मैं आपको आगे वाले vlog में बताऊंगी। और हमने हमारे लिए भी shopping की और क्यों इतनी सारी shopping हमने की वो आपको थोड़े दूसरे तीसरे vlog में आपको पता चल जाएगा। तो ये ना यहाँ पर फिर हम निकल गए थे। यहाँ पर आपको देखिए सारे ब्राइडल सेट है और बहुत कुछ मिल जाएगा। फिर यहाँ पर हम ड्रेस लेने के लिए आ गए थे। ये वाली दुकान में ना बहुत ही अच्छे अच्छे ड्रेस की वैरायटी थी, बहुत ही अच्छे थे डायमंड वर्क में। और गाउन, जो फर्सी सूट है, गरारा सूट है, अभी न्यू ट्रेंड चल रहे हैं वो। ये ढालगरवाड़ा के अंदर वाली शॉप है, इसका नाम तो मुझे पता नहीं, फिर भी होगा तो मैं मेंशन कर दूंगी। तो यहाँ पर बहुत ही अच्छे प्राइस में ड्रेस मिल जाते हैं। तो यहाँ पर ना बिल्कुल भी बार्गेनिंग नहीं की थी उन्होंने और हमने हुज्जत भी नहीं की थी कि चलो चलेगा। उसके बाद हम लोग आ गए थे शूज़ लेने के लिए। सैंडल आपको मिल जाएंगे, आपको ना बहुत अच्छे अच्छे शूज़, सैंडल, डायमंड वाले और ब्राइडल वेयर वाले सब कुछ मिल जाएगा। ये है अहमदाबाद का टिटोरिया मार्केट। यहाँ पर आपको हर एक चीज़ मिल जाएगी। सिर्फ यहाँ पर shopping करने वाला इंसान होना चाहिए बस, और तो कुछ नहीं, और आपका बजट होना चाहिए। यहाँ पर आपको हर चीज़ मिल जाएगी, नाइट ड्रेस, क्लचर्स, देखिए कितनी प्यारे प्यारे जो ये बेलिस बोलते हैं, जो मोजड़ी बोलते हैं, उस टाइप में सैंडल वाली मोजड़ी थी। और मुझे ना मेरी अपिया को स्पेशली मोजड़ी ही अच्छी लगती है। किस किस को मोजड़ी अच्छी लगती है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मैं और मेरी अपिया ना ज़्यादा करके जब भी शूज़ वगैरह लेते हैं तो मोजड़ी बूट इस टाइप के लेते हैं। मैंने कभी भी ओपन वाले जो जो सैंडल होते हैं वो कभी मैंने नहीं पहने। आ, मुझे अच्छा ही नहीं लगता, मतलब कंफर्टेबल ही नहीं होती मैं जब इस तरह के पहनती हूँ। तो यहाँ पर भी आपको हर एक वैरायटी में मिल जाएंगे। तो ये अंकल तो बार्गेनिंग वैसे कर रहे थे, बट मेरी अम्मी जाने ना वो बहुत ही इन सेलर की चिकड़ी चुपड़ी बातों में आ ही जाते हैं। तो फिर हमारी बार्गेनिंग वहाँ पर स्टॉप हो गई थी। और यहाँ पर फिर हमने थोड़ा जो रबर बैंड है, क्लचर्स है, वो ले लिए थे। यहाँ पर भी बहुत अच्छी अच्छी आइटम मिलती है, बट थोड़ा प्राइस हाई रहता है क्योंकि ना ये बहुत ही मीठी मीठी बातें करते हैं और हमको बताते हैं कि ये थोड़ा इस रेंज में है, इसकी क्वालिटी ये है वो है। यहाँ पर आपको बहुत ही अच्छे अच्छे टॉप और फैंसी टॉप ये सब भी मिल जाएगा। यहाँ पर ना मैं जब भी आती हूँ ना मेरा दिल काबू में नहीं रहता है, क्योंकि ये सब देखते हैं तो ऐसा होता है कि ये ले लो, वो ले लो, ये ले लो, बट बजट भी थोड़ा हाई चला जाता है, तो फिर थोड़ा दिल को मारना ही पड़ता है। तो अब तो मैं कभी भी अहमदाबाद आती ही हूँ, मेरी तो बहुत कम shopping होती है, ज़्यादा करके मेरी इकरा की ही shopping करती हूँ, उसके ही रबर बैंड ये वो ये वो उसके लिए ही लेना होता है। और बस यहाँ पर देखिए हमने बहुत कुछ सामान ले लिया था और थोड़ा थोड़ा मैं सूट भी करती रहती थी। ज़्यादा रश होता था तो मैं वहाँ पर सूट नहीं करती थी, क्योंकि इस तरह ही सूट करते करते मेरा ना पहले वाला फ़ोन टूट गया था अहमदाबाद में ही सूट करते करते, तो इसलिए मैं ज़्यादा रिस्क नहीं ले रही थी। यहाँ पर अली को देखिए कितना थक गया है, क्योंकि थोड़ी गर्मी थी, इतनी नहीं थी, बट ना जो गला है वो सूख रहा था। तो उसके बाद यहाँ पर हम आए थे, हमने ठंडा ठंडा नींबू का शरबत इंजॉय किया, क्योंकि ना रमज़ान में तो हम इस तरह से पी भी नहीं सकते, बहुत बड़ा गुनाह है। और बस फिर यहाँ पर हम निकल गए थे मार्केट, आपको दिखा रही थी अहमदाबाद ढालगरवाड़ की मार्केट है। अभी इतना अच्छा तो ईद कलेक्शन आया नहीं था, क्योंकि अभी तो सिर्फ रमज़ान भी स्टार्ट नहीं हुए थे, तो इतना अच्छा वाला कलेक्शन नहीं था था मतलब नॉर्मल कलेक्शन था, क्योंकि हम रमज़ान के अंदर आते यानी कि दसवें रोज़े पंद्रहवें रोज़े में आते ना तो ईद के लिए काफ़ी अच्छा कलेक्शन हो जाता है। बट रमज़ान में आना ना बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट हो जाता है, क्योंकि फिर हमको रोज़ा होता है तो बिल्कुल हम फिर भी नहीं सकते हैं। और रमज़ान में ना ये अहमदाबाद की जो मार्केट है वो रात में खुली नहीं होती है। मेरा कहने का मतलब ये होता है कि इनको ना क्या करना चाहिए, दिन में बंद रख के रात में इफ्तार के बाद ये मार्केट ओपन करे तो सब अपनी अपनी ख़रीदी के लिए आ सकते हैं। तो ये नहीं होता है, तो इतनी धूप में हम ख़रीदी नहीं कर सकते हैं। और बस फिर हम यहाँ पर जा रहे थे आ, जो बाहर ढेले लगते हैं, पथारे लगते हैं, वहाँ पर जा रहे थे, क्योंकि मेरी अपिया जब भी आती है ना उसके बच्चों के उसको कपड़े लेने ही होते हैं, तो वो उस चीज़ में हम बहुत ज़्यादा बोर हो जाते हैं, क्योंकि ना वो बहुत ज़्यादा लेट करती है पसंद करने में, चॉइस करने में, ये वो ये वो। तो मैं और फ़ारूक मियाँ इतना थक गए थे, इतना थक गए थे, फिर उसको बोल भी रहे थे कि तुम जब भी आती हो तुम ऐसा ही करती हो, ये करती हो, वो करती हो। फिर अपिया भी थोड़ा बोलती थी कि भाई मैं तो आऊँगी तो मेरे बच्चों की शॉपिंग करूँगी ना। तो finally यहाँ पर देखिए, आप देख सकते हो रश कितना ज़्यादा है, क्योंकि ना जब भी आओ अहमदाबाद एक ऐसी जगह है ना, जब भी आओ आपको ना फुल्ली रस मिलेगा। मतलब इतनी पब्लिक होती है ना, मतलब पता ही नहीं चलता क्या करे क्या ना करे, कैसे शॉपिंग करे, मतलब ऐसा दिमाग तो ख़राब हो ही जाता है। फिर भी मैं शॉपिंग के साथ साथ आपके लिए vlog शूट भी कर रही थी और मार्केट प्लेस में ना vlog शूट करना ना इतना ज़्यादा डिफ़िकल्ट हो जाता है। लोग ऐसे ऐसी तरह से घूरते हैं ना कि मानो कि मतलब हमको खा ही जाएंगे। तो मैं ना वॉइस ओवरिंग ही कर लेती हूँ, क्योंकि ना इतने रस के अंदर मेरी इतनी लाउडली आवाज़ निकलती नहीं है। तो यहाँ पर अपिया देख रही थी बच्चों के लिए कुछ ड्रेस। उसके बाद हमने फिर से हमारा गला थोड़ा लीला करा और हमने ठंडा ठंडा गन्ने का जूस पिया, क्योंकि ना जब बहुत ज़्यादा प्यास लगती है तो गन्ने का जूस, नींबू पानी ये मिल जाता है ना तो इतना सुकून मिलता है। और अहमदाबाद में खाना खाने के बाद जब घूमने निकलते हैं ना तो बस यही चीज़ खाने पीने के बाद ना यही चीज़ से हमारा पूरा पेट फुल हो जाता है, यानी कि गन्ने का जूस से, नींबू पानी से। और अहमदाबाद में ना ज़्यादा गर्मी में आना मतलब मौत मौत हो जाती है, इतनी बड़ी मौत हो जाती है। तो बस यहाँ पर हमने सारी शॉपिंग वगैरह कर ली थी। उसके बाद हमने सहयोग में खाना वगैरह खाया और बस ये है रात का टाइम। अब मैं करती हूँ vlog को यहाँ पर ही एंड। जितना हो सका मैंने vlog बनाया। तो I hope आपको ये प्यारा सा छोटा सा vlog अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिएगा। तो चलो चलते हैं, अब नेक्स्ट vlog मिलते हैं, तब तक के लिए बाय, टेक केयर, अल्लाह हाफिज़। और मेरी वीडियो अच्छी लगे तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। चलो बाय, अल्लाह हाफिज़।